हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Yes Bank के बारे में। Yes Bank के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स निकल के आ रही हैं। कल सोमवार है, कल मार्केट ओपन होगा और यहाँ से कल के दिन से लेकर पूरे हफ्ते में क्या कुछ सिनेरियोज रह सकते हैं, क्या यहाँ से पूरे हफ्ते में एक मंदी का ही माहौल बना रहेगा या फिर शेयर जो है वो सत्रह अठारह रुपये के जो लेवल है वो क्रॉस करेगा। इन सारी चीज़ों पर हम डिस्कस करने वाले हैं और साथ के साथ जो भी मेजर और इंपॉर्टेंट अपडेट्स निकल के आ रही है वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को अगर आप पूरा देखोगे आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएगी। चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे, थोड़ा सा भी आपको लगे कि हाँ मेरा टाइम वेस्ट नहीं हुआ है, तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, सो that मुझे भी यहाँ से थोड़ा बहुत मोटिवेशन जो है वो मिलता रहे। अब जैसा कि आपको पता ही है कि जब थर्सडे को मार्केट क्लोज हुआ था तो Yes Bank में एक पॉजिटिव माहौल बना था। 1.31% के आसपास का अपसाइड मूवमेंट के साथ जो क्लोजिंग हुई Yes Bank की पंद्रह रुपये पैंतालीस पैसे पर हुई। पंद्रह रुपये साठ पैसे तक शेयर गया था, लेकिन अगर आप देखोगे तो चीज़ें जो है वो अपने हाई साइड के आसपास की क्लोजिंग थी, लेकिन हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कोई बड़ा मूवमेंट। अब उसके पीछे थोड़े दो, एक दो ट्रिगर पॉइंट्स जो मैं बार बार आपको बता चुका हूँ। वहीं हम देखें पिछले एक महीने में साढ़े छः परसेंट के नेगेटिव रिटर्न्स हैं, तो वहीं पिछले छः महीने में छः परसेंट के नेगेटिव रिटर्न्स हैं, यानी कि एक डेढ़ महीना जो Yes Bank का रहा है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब रहा है, ये आप सभी को पता है। अब यहाँ पे ओवरऑल मार्केट कैसा मूव कर सकता है वो मैं आपको दिखाता हूँ, फिर Yes Bank के अपडेट्स पर यहाँ पे बात करेंगे। अब यहाँ पे राजेश पालविया जो कि आपको एक्सिस सिक्योरिटीज़ के हेड नज़र आते हैं, उन्होंने कुछ अपनी रिकमेंडेशंस दिए हैं। जैसे कि इन्होंने बताया है कि जो निफ्टी बैंक है यानी बैंक निफ्टी है वो आने वाले टाइम के अंदर यानी कि शॉर्ट टर्म में इकतालीस हज़ार पाँच सौ तक बहुत ही जल्दी लेवल्स दिखा सकती है। फोर्टी वन थाउजेंड के आसपास तो थर्सडे की क्लोजिंग थी और यहाँ से जो निफ्टी बैंक है वो काफ़ी अच्छा खासा परफॉर्म कर सकती है। गोल्ड जो है वो इक्कीस सौ डॉलर तक जा सकता है और जो क्रूड है वो आपको six seven double zero dollars पर जा सकता है। यानी कि ओवरऑल आपको एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिलेगी मोस्टली हर एक पर्टिकुलर एसेट क्लासेस में। और इन्होंने एक पर्टिकुलर अपनी रिकमेंडेशन भी दी है अगर बैंकिंग सेक्टर में आप बाइंग करना चाहते हो। देखो Yes Bank का तो अलग सीन है, वहाँ पे लोगों ने अलग टाइप से निवेश किया हुआ है, लेकिन अगर आप बैंकिंग का एक बहुत अच्छा स्टॉक लेना चाहते हो अपने पोर्टफोलियो में, अपने बैंकिंग का एलोकेशन इंक्रीज करना चाहते हो, तो यहाँ भी बताया गया है कि जो H D F C bank है एक अच्छी कॉल हो सकती है। और पिछले कुछ दिनों में भी मोमेंटम अच्छा बना हुआ है। यहाँ से जो रजिस्टेंट का एरिया निकल के आता है सोलह सौ पैंसठ से लेकर सोलह सौ सत्तर रुपये तक, और ये रिकमेंडेशन अच्छी निकल के आई है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख के चल सकते हो। अब बात कर लेते हैं Yes Bank की। देखो रिसेंटली Yes Bank ने यहाँ पे आपको एक डेटा दिखाया यानी पब्लिश किया, जिसमें अगर आप देखोगे तो क्वार्टर फोर की अपडेट थी। अब यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ग्रोथ भी दिखा रहे हैं, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्रोथ भी दिखा रहे हैं और पिछले कुछ क्वार्टर और ईयर का जो डेटा है वो शो भी हो रहा है। जैसे कि लोन्स एंड एडवांसेस का अगर हम देखते हैं, रिसेंट क्वार्टर जिसके रिजल्ट्स आने वाले हैं उसमें जो इनका लोन्स एंड एडवांसेस है वो अगर आप देखो तो मैं एग्जैक्ट फिगर की बात कर रहा हूँ, करोड़ में आपका अमाउंट होता है two zero one five two three। इसको अगर हम प्रीवियस क्वार्टर दिसंबर क्वार्टर से कंपेयर करते हैं one nine one five four two, जो कि अच्छी खासी ग्रोथ के बाद ये नंबर आए थे, लेकिन अब उस पर भी अच्छी खासी ग्रोथ के बाद जो मार्च क्वार्टर के नंबर है वो यहाँ पे बढ़ते हुए नजर आए। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ग्रोथ कितनी हुई, पाँच परसेंट से ज़्यादा, फाइव पॉइंट टू परसेंट। वहीं सेम अगर हम क्वार्टर में देखें लास्ट ईयर तो वो था one eight one zero five two, जो कि बढ़कर हो गया two zero one five two three, यानी कि ग्रोथ कितने की हुई, ग्यारह परसेंट से भी ज़्यादा, साढ़े ग्यारह परसेंट के आसपास। ठीक है, तो ये पर्टिकुलर सेक्शन एक ऐसा है जहाँ पे Yes Bank ने एक अच्छी खासी अपनी जो होल्ड है वो बना ली है। अब हम यहाँ पे बात करें डिपॉजिट्स के बारे में, जो कि एक और मेन चीज़ होती है किसी भी बैंक की। डिपॉजिट्स भी इनके इंक्रीज कर गए, दो लाख तेरह हज़ार छः सौ आठ से बढ़कर दो लाख अट्ठारह हज़ार अट्ठारह पहुँच गए। ग्रोथ कितनी देखने को मिली क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, टू पॉइंट वन परसेंट की। वहीं एक साल पहले अगर हम देखें सेम क्वार्टर में एक लाख सत्तानवे हज़ार एक सौ बानवे, यानी कि one nine seven one nine two बढ़कर हो गया two one eight zero one eight. Growth कितनी हुई, टेन पॉइंट सिक्स परसेंट की, यानी कि डिपॉजिट्स भी इनकी बेहतरीन तरीके से ग्रो करे हैं। फिर अगर आप यहाँ पर देखो इनका जो कासा है, कासा बहुत अच्छी तरीके से बढ़ा है। आप यहाँ पे फाइव पॉइंट फाइव परसेंट की ग्रोथ देख पा रहे होगे और नाइन पॉइंट नाइन परसेंट की ग्रोथ जो है वो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे है। कासा का मतलब करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट, जो कि किसी भी एक पर्टिकुलर बैंक के लिए आ, बहुत बड़ा मोटिवेशन होता है कि हाँ लोग जो है वो हमारे बैंक में अकाउंट खुलवा रहे हैं। फिर हम यहाँ पे देखें credit to deposit ratio increase हुआ है। वहीं अगर आप देखोगे तो लिक्विडिटी कवरेज रेशियो भी इनका इंक्रीज हुआ है। यानी कि अगर आपको यहाँ पे बस चार या पाँच ही सेक्शन है जिसका डेटा अभी शो हुआ है, लेकिन जो डेटा है वो बहुत बेहतरीन नज़र आता है हर एक पर्टिकुलर सेगमेंट में, चाहे आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखो या फिर आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखते हो। अब यहाँ से इनका क्रेडिट जो आपको लिक्विडिटी कवरेज रेशियो है वो भी इंक्रीज हो गया, यानी कि अब कंपनी के पास जो है वो एक अच्छी खासी लिक्विडिटी बन रही है। अगर कोई भी अनफोर्सिन सर्कमस्टांसेस बन जाते हैं तो उसके लिए बैंक के पास इनफ कैश है जिससे वो उन सारी चीज़ों को फेस कर सकती है। अब हाल फिलहाल में एक नोटिफिकेशन भी आई थी जिसमें Yes Bank ने एक्सचेंज को नोटिस किया था कि उन्होंने जो है वो ट्रेडिंग विंडो क्लोज कर दी है। तीस मार्च के आप आसपास आपको ये जो लेटर है वो देखने को मिला था, बहुत सारे लोगों को नहीं पता है। इसमें क्या है कि जो इनसाइडर ट्रेडिंग है वो बंद कर दी गई। इनसाइडर ट्रेडिंग अगर आप देखोगे तो यहाँ पे उन लोगों के लिए होती है जो कंपनी के ऑफिशियल्स होते हैं, कंपनी के बारे में जिनको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन रहती है, इनसाइडर जो इन्फॉर्मेशन होती है वो उनको पता रहती है। तो यहाँ से इनसाइडर विंडो को क्लोज कर दिया गया है ट्रेड करने के लिए, सो that जो भी ऑफिशियल्स हैं वो कोई भी बेनिफिट ना उठा पाए और इससे हमारा जैसे जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं उनका लॉस ना हो। अब ये ओपन कब होगी? ये ओपन होगी क्वार्टर फोर के नंबर्स आने के 48 घंटे के बाद, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि Yes Bank ने क्वार्टर फोर के नंबर्स भी अपने रेडी कर लिए हैं। जैसी पर्टिकुलर डेट आएगी मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा कि कब की डेट है, क्या है। अब ये तो बात हो गई Yes Bank के बारे में। अब चीज़ें जो है वो थोड़ी सी पॉजिटिव बनती हुई नज़र आ रही हैं जब से इनके नंबर्स आए हैं, और मेरे ख्याल से अगर मार्केट सेंटीमेंट थोड़े से पॉजिटिव बने रहेंगे तो Yes Bank भी एक अच्छा खासा जो ओवरऑल मूवमेंट है अपसाइड में वो दिखाएगा। इसी बीच एक ऐसे स्टॉक के बारे में भी बात कर लेते हैं जिसने अगर आप देखो, अगर आपने एक लाख बाईस हज़ार रुपये लगाए होते तो छः महीने के अंदर अंदर, केवल छः महीने के अंदर अंदर अट्ठाईस लाख से भी ज़्यादा के रुपये बन गए होते। यानी कि अगर हम एवरेज देखें एक लाख रुपए लगा के अट्ठाईस लाख छः महीने के अंदर। अब इसमें क्या हो रहा है कि इस शेयर में आपको जो बोनस है और स्प्लिट है वो भी देखने को मिल रहा है। यानी कि अगर आप देखो कि वन रेशियो वन का जो बोनस है, वन रेशियो टू का जो स्प्लिट है वो भी यहाँ पे कर दिया है अनाउंस। तो इस वजह से भी अगर आप देखोगे तो अब शेयर में क्या होगा कि और ज़्यादा लोग एंटर करेंगे और रिटेल इन्वेस्टर्स भी एंटर करेंगे। शेयर का नाम है वेरेनियम क्लाउड, यानी कि अगर आप देखोगे कंपनी आपको IT company की तरह नज़र आती है और यहाँ पे इन्होंने जब से आईपीओ आया तब से एक बेहतरीन ग्रोथ दिखाई है। तो अब ये आप मुझे बताइए क्या आप इस कंपनी में निवेश करना चाहोगे या फिर नहीं। कमेंट में अपने ओपिनियन जरूर शेयर करिए। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर करिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।